जय माता रानी फ्रेंड, मेरे चैनल लिटिल लाइफ में आपका स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ जेड की topiary का वीडियो शेयर कर रही हूँ, जिसे मैंने दो तीन दिन में कंप्लीट करके आपको दिखाया है। तो आइए शुरू करते हैं। तो देखिए, बीच में जो है खाली है जगह और चारों साइड मैंने जेड के छोटे छोटे कटिंग लगा दिए हैं। तो राउंड शेप के topiary में आ, आपको चारों साइड लगाना होता है। तो मैंने जो पॉट लिए हैं वो भी राउंड ही हैं। मैं अगर अपनी बात कहूँ तो मुझे जेड की topiary बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं कोशिश करते रहती हूँ कि कुछ बनाते रहूँ और इसकी कटिंग एक भी मैं नहीं फेंकती हूँ, सबको मैं लगा के रखती हूँ ताकि मुझे जब भी जो शेप में बनाना आ, बनाने का मन करे वो शेप में बना लूँ और इजी टू ग्रो भी हो जाता है ये प्लांट। तो मैं यहाँ राउंड शेप की topiary बनाने के लिए देखिए ये प्लास्टिक है, आप इसकी जगह बॉल या फिर छोटा सा मटका भी ले सकते हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, मैं प्लास्टिक ही डाल रही हूँ क्योंकि ये वैसे भी ये बेकार थे और इसके यूज भी हो जाएंगे। तो कुछ इस तरह करके आप राउंड करके आप जो जैसे बच्चों के बाल बनाते हो ना, सेम उसी टाइप से पकड़ के चारों साइड से आपको आ, इसको राउंड राउंड घुमा के पतले वाले धागे से बांध देना है अच्छे से।
तो मैंने
मैंने यहाँ पे सिलाई वाले धागे का यूज किया है और जो मैंने ग्रीन ही लिए हैं। अभी से ही देखिए आप कितने खूबसूरत लग रहे हैं। और जब इसकी topiary बन जाएगी और चारों साइड से ये बूसी हो जाएंगे, जब इसकी पत्तियां ग्रो हो जाएंगी तो और भी खूबसूरत लगेंगे। तो आप भी अपने घर में इस टाइप का topiary अब खुद से बना सकते हैं। बहुत इजी प्रोसेस से आप इसको बना सकते हैं और jade plant इजीली लग भी जाते हैं।
तो ये देखिए बनने के बाद कुछ इस तरह से लग रहे हैं और कई जगह खाली लग रहे हैं। तो मैं कुछ और आ, जो स्टेम है उसे कट कर लूँगी और जहाँ जहाँ मुझे आ, खाली जगह दिख रही है मैं वहाँ पे इसे आ, लगा दूँगी। लगाने से पहले पत्ते को कुछ इस तरह से कट कर लेंगे, कम से कम एक इंच तक। तो मैंने आ, पत्ते को कट कर लिए हैं और मैं पत्ते को भी आ, कुछ जो गमले हैं उसी में गिरा रही हूँ। इसके पत्ते भी इजीली लग जाते हैं, आप अगर आ, लगाना चाहोगे तो लग भी सकते हैं। तो राउंड शेप की topiary बनाने के लिए मैंने जो प्लास्टिक लिए हैं वो अभी भी दिख रहा होगा आपको, आ, तो अच्छे नहीं लगते हैं इस तरह। आपके पास अगर लंबे स्टेम हैं तो आप उसे एक दिन में अगर बनाना चाहते हो या फिर आप कम से कम पंद्रह दिन या फिर दस दिन में इसे तैयार करना चाहते हो तो लंबे स्टेम को भी आप यूज करके आप तुरंत topiary बना सकते हो। लेकिन आ, कम से कम एक मंथ में भी ये कंप्लीट हो सकते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, टाइम टू टाइम इसे देखती रहती हूँ, जिधर भी मुझे खाली लगते हैं आ, मैं उस जगह एक स्टेम लगा देती हूँ। तो स्टेम को पहले मैं देखिए आप आ, एक लकड़ी मैंने लिए हैं और पहले मैंने उसे होल्ड कर लिया, उसके बाद मैंने इसमें लगाया है ताकि मेरा जो प्लांट हो डैमेज नहीं हो नीचे से। तो इसी तरह करके आप अगर लगाओगे तो आपका प्लांट जल्दी मरेगा नहीं और ख़राब भी नहीं होंगे, उसके नीचे वाले जो पोर्शन है वो ख़राब नहीं होंगे। लगाते टाइम हमको ये भी ध्यान रखना है कि हमारा प्लांट सीधा है या फिर उल्टा, जो भी स्टेम हमने कट किए हैं उसे सीधी साइड से लगाना है हम, हमको। जो भी हम शेप देना चाहते हैं वो अच्छे तरह से अगर सीधी साइड से लगाएंगे तो अच्छी तरह से ढक भी जाएंगे। तो लगाते टाइम आपको ये हमेशा ध्यान रखना है, नहीं तो आपके पत्ते अगर नीचे हो जाएंगे तो ग्रो होने में भी प्रॉब्लम होगी और पत्ते जो हैं वो गल भी सकते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा अगर आप topiary बना रहे हो तो। और फिर से मैंने वही धागा लिए हैं पतले वाले, तो इससे मैं फिर से बांध दूंगी ताकि अच्छे से ढक जाएं। और अभी बहुत हद तक ये ढक भी गए हैं, तो इसे मैं जल्दी जल्दी बांध लेती हूँ।
तो जब तक मैं इसको बांध रही हूँ तब तक आप मेरे चैनल अगर देख रहे हो और पसंद आ रही है अगर मेरी वीडियोस तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही बेल आइकन की घंटी को ज़रूर टच करें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे। और साथ ही मेरी वीडियोस को पूरा वॉच करें, तभी आपको समझ में आएगा कि मैं आगे और इसमें क्या-क्या करती हूँ।
तो बन जाने के बाद कुछ इस तरह से लग रहे हैं ये प्लांट, आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर लग रहे हैं अभी से ही, और कुछ दिनों के बाद तो और भी अच्छे लगेंगे। और फिर से मैं आपको दो दिन की बाद का अपडेट दिखा रही हूँ। तो दो दिन में ही देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं ये, काफ़ी बूसी हो गए हैं। तो आप इसको आ, जब ये अच्छे से लग जाएं तो आप इसकी पिंचिंग भी कर दें, यानी कि छोटे-छोटे जो पत्ते आते हैं ऊपर वाले तो उसे पिंच कर दें कुछ इस तरह से। आप आ, देख पा रहे होंगे मैं जैसे कर रही हूँ सेम उसी तरह से छोटे-छोटे जो पत्ते हैं उसे कट कर दीजिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियोस मेरी पसंद आई होगी और आप भी जल्दी ट्राई करोगे ये round topiary. Thank you and bye.